गाइस, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक चीज़ बोलना चाहता हूं। हमारे चैनल पे मोर देन 75% व्यूअर्स ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है। देखिए, इस एथिकल काम को आगे बढ़ाने के लिए हमें आपके सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है, तो please consider subscribing to this channel if it really helps you to choose safe, be safe. Thank you. Hello everyone, welcome back to Trustified, India's first and only 100% blind testing certification program. Vitamin D एक ऐसा विटामिन जिसमें ग्लोबली मैक्सिमम लोग डेफिशिएंट हैं। और बात करें इंडिया की, तो कुछ रीसेंट सर्वेस के अकॉर्डिंग इंडिया में मोर देन 90% पॉपुलेशन जो है vitamin d deficient है। यही एक रीजन है कि जो है vitamin d3 एक बहुत ही इंपॉर्टेंट विटामिन है और इंडिविजुअल विटामिन की कैटेगरी में ये बहुत ज़्यादा बिकता भी है, बहुत ज़्यादा पॉपुलर भी है। आज के वीडियो से हम vitamin d3 की भी ब्लाइंड टेस्टिंग स्टार्ट कर रहे हैं और जिस ब्रांड का vitamin d3 मैं कवर करूंगा वो है बोल्ड फिट, जो कि अमेजॉन पे बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर है, बहुत ही ज़्यादा इसकी सेल्स अमेजॉन पे होती है। बात करते हैं इसे हमने ब्लाइंड ऑर्डर कहां से किया था, तो इसे हमने ब्लाइंड ऑर्डर अमेजॉन से ही किया था। इसकी 120 टैबलेट्स की दो बॉटल हमने जो है अमेजॉन से ऑर्डर कर ली थी। अनकट अनबॉक्सिंग वीडियो आप देख सकते हैं, जो एक सेम बैच नंबर का प्रोडक्ट हमें मिलता है वो चला जाता है लैब में टेस्टिंग के लिए, और एक सेम बैच नंबर का प्रोडक्ट हम यहाँ अपने पास रखते हैं फॉर रेफरेंस। आप चाहें तो Trustified के ब्लाइंड ऑर्डर प्रोसेस को कभी भी चैलेंज कर सकते हैं। अगर आप हमें गलत साबित करेंगे, हम आपको एक साल का सप्लीमेंट स्टैक एब्सोल्युटली फ्री देंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और कवर करते हैं इसके लेवल वन की टेस्टिंग। लेवल वन टेस्टिंग में हम माइक्रो एक्यूरेसी को जांचते हैं। तो देखते हैं कंपनी अपने लेबल पे पहले कितना क्लेम कर रही है। तो कंपनी का कहना है कि इनकी एक सर्विंग साइज एक टैबलेट की है, यानी कि इनकी एक टैबलेट के हिसाब से कंपनी ने न्यूट्रिशनल फैक्ट्स जो है क्लेम किया हुआ है। तो उनकी एक टैबलेट में कंपनी जो है vitamin d3 क्लेम करती है 600 आयु। हमारे lab test report के अकॉर्डिंग इसमें पर टैबलेट vitamin d3 पाया गया है 609.54 आयु। बात करते हैं विटामिन k2 की, तो विटामिन k2 कंपनी क्लेम करती है 55 mcg पर टैबलेट। हमारे lab test report के अकॉर्डिंग वो पाया गया है 58.60 mcg। बात करें विटामिन b12 की, तो विटामिन b12 कंपनी क्लेम करती है 2.2 mcg पर टैबलेट। हमारे lab test report के अकॉर्डिंग वो पाया गया है 2.8 mcg पर टैबलेट। तो जैसे कि आप देख सकते हैं लेवल वन जो कि माइक्रो एक्यूरेसी होता है उसमें ये प्रोडक्ट परफेक्टली पास करता है। इसीलिए हम आगे बढ़े और हमने इसके लेवल टू की टेस्टिंग कराई। लेवल टू की टेस्टिंग में हम हैवी मेटल्स की टेस्टिंग कराते हैं। तो हैवी मेटल की लैब रिपोर्ट आप जो है हमारे स्क्रीन पर देख सकते हैं। इसमें जो मर्करी और कैडमियम पाया गया है वो तो सेफ लिमिट के अंदर पाया गया है, पर लेड और आर्सेनिक सेफ लिमिट से ज्यादा पाया गया है। लेड तो बहुत ही ज्यादा पाया गया है। डबल कंफर्मेशन करने के लिए हमने इसकी दोबारा भी टेस्टिंग कराई और दोबारा भी लेड और आर्सेनिक सेफ लिमिट से ज्यादा पाया गया है। आप हमारे स्क्रीन पे लेड और आर्सेनिक के पहली लैब रिपोर्ट के रिजल्ट देख सकते हैं और दूसरी लैब रिपोर्ट के रिजल्ट भी देख सकते हैं। ऑन एन एवरेज जो लेड है वो सेफ लिमिट से 83% ज्यादा पाया गया है, 83.6% ज्यादा पाया गया है। तो ये हमारे लेवल 2 के टेस्टिंग में हैवी मेटल्स के पैरामीटर में हैवीली फेल करता है, इसलिए ये प्रोडक्ट हमारे फेल की कैटेगरी में जाएगा। इसकी रिपोर्ट समरी अगर आपको देखनी है तो आप Trustified डॉट इन पे चले जाएं, वहां पे पास फेल नाम का एक टैब होगा, उसके अंदर आफ्टर 24 आवर्स बाद आपको इस प्रोडक्ट की जो है रिपोर्ट समरी देखने को मिल जाएगी। और गाइस, अंत में एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहता हूं आपसे, प्लीज़ आप हमें सपोर्ट करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने फ्रेंड्स लोगों के साथ शेयर करें जो कि हेल्थ सप्लीमेंट्स लेते हैं। और अगर आप हमें फिनेंशियली कंट्रीब्यूट करना चाहते हैं तो आप हमारे द्वारा सर्टिफाई किए हुए सप्लीमेंट को हमारी website shop dot Trustified dot in या फिर हमारे एप्लीकेशन Trustified से लें। At the end please remember, if your supplement is not Trustified then it's not certified. Choose safe, be safe. Thank you.